हेलो फ्रेंड आस्वाम लेकूं वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल तो आज मैं एक प्रेंटी में बनाए लगी साफ़ी दिन से सोच रही थी ये कुछ फ्रेंग घर पड़ी थी तो मैं सोच रही थी इनका कुछ बनाओ और ये ट्रेम पड़ा हुआ था और ये वाली शीप पड़ी थी और इसको हम लेंगे और फ्रेम के दिशे जो कता होता है उसके उपर लगाएंगे अच्छ इसको लगाना है फूल इसको कवर करेंगे और बाद में इसको काट लेंगे गाम आप कोई भी इस्तिमाल कर सकते हैं लेकर ये गान वारी जो होती है जल्दी से फुक जाता है और बहुत मजबूत होती है ये अच्छ मेर को मच्चे से लगाएंगे गाम की मदब से अब ये गम खत्म हो गई तो मैंने इसके स्टेक को और डाली इसके से गम के साथ लगाएंगे बस इसको भी लिगाते जाया ना लगाते जाता है गम को लगाएंगे जाये लगाएंगे अब इसको केंची के मज़द से अमभाई निकालेंगे ना भी निकाले तो अच्छा है आप एंटिंग को हैंग कर ले और पिर हम और शीट लेके इसको लगाएंगे इसको शीट से च्छे और गम लेके इसको चैसे लगाएंगे और इस बाज निच्छे भी शीट हम लगाएंगे ताकि अधा नगर ना आए और अब में च्छत पर बैके रिकार्डिंग कर दीए हूं और यह हम इसको अच्छे के लगा लेंगे झाल जह हमें च्छत्र व्टत्र चाहिंगे पाल के बाएंगे यह हमने लगा ली है और अब हम इसको फ्रेम में फिट कर लेंगे इसको फिक्स कर लेंगे जब फिट हो जाए तो हम अपनी स्पून्स को इसको अपर लगाएं कि अपनी स्पून के ओपर मैंने गौर्डन कर लेका स्प्रेम आ रहा है और इसको दूखे रखके आप सप्रेम और इसको सूखे लें और नीचे को शीट रख लें यह अफार रख लें भीजिए इसके ओपर स्प्रेम लगाएं अब मैं इसको रख रही हूं पहर एक दफ़ा पर राकले ऐसे इसके बाद आप गाम के साथ लगाएं और यह मैं राक्ष्री में भी वैसे राक्ष्री इसके बाद मैं गाम के साथ इसको फिक्स कर लूँगी लगाते हैं अब इसके गम लेंगे और इसको लगाएंगे इसको लगाएंगे में जुगान होती है यह जदाची होती है बाकिंग के निस्पट यह तो जल्दी चिपक जाता है और इतनी जल्दी उतरता नहीं लेकिन इत्याद के साथ इस्तमाल करनी होती है बहुत कहरा होती है यह भी हम इस वक्त इस्तमाल कर सकते हैं जब लाइट हो और पाकिस्तान में आपको पता है गर्मियों में क्या होती है अभी तो सर्दी है अभी लाइट नहीं जाती इतनी हम इसको अच्छी से फिक्स कर देंगे एक तरह इसे लगाएंगे फिर उपर लगाएंगे हम अब हम अब हम अब हम अब हम अब कर लगाएंगे अब इसके तो उपर हम फ्लावर लगा देंगे गम की मज़से और अभी हम डेकुरिशन के लिए उपर लगाएंगे गम की मज़से हम इसके उपर लगाएंगे पहले एक दफ़ा आप उपर लगा की चेक कर लिए इसके बात आप फिर गम से इसको फिक्स कर दे तो अभी मैं गाम के साथ को फिक्स करने लगी हूँ बहुत इत्यास से चूज करें क्योंकि यह बहुत करम होती है उसके बाद हम जाकुरीशन के लिए यह बीड़ से लगाएंगे उपर अराम से हाथ को बचा के होई है मैंने कुछ दिन पहले पिस्ता के जो छिलकी होते हैं उन पे सप्रे किया था अब वो कुछ बच गए थे और मैं अभी इस पे यूज करने लगी हूँ इसको भी गाम की मदश से हम फिक्स करेंगे मेरे जियन में जब उस ताइम जो भी आया था आइडिया और मैन ऐसे और पिर आप मैंने वक्त वाल पह भी लगाए नहीं थे उसे फिल्ला आपको दिखा रहे हैं और बहुत श्क्रियां मेरी वीड़े को देखने के लिए तब तक के लिए अलाँ आफ़ीज और में चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलिए